नमस्ता दोस्तों इपार फिर से इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों IPL के सोलवे सीजन की सुरुवात जो है हो चुकी है और कल पहला मैच गुजरात और चेनने की बीच में जो है खेला गया और इस बार का जो IPL का मैच है जियो सिनेमा एप में फ्री में जो है दिखाय जा रहा है और यह देखकर मेरे मन में यह सवाल आया कि आखिर जियो सिनेमा एप में बीना किसी सब्सक्रिप्शन के IPL जो है फ्री में क्यों दिखाय जा रहा है और इसके पीछे कौन कौन से काराड हो सकते हैं इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं तो वीडियो को देखते रहे हैं और चैनल पर अगर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे ताकि ऐसे ही यूसफुल वीडियो हमेज़ा देखने को मिलते रहें तो तो मुझे लग रहा है जियो सिनेमा एप में फ्री में IPL दिखाने के पीछे दो सबसे बड़े काराड हो सकते हैं और पहला कारण यह है कि आप Jio Cinema एप में फ्री में IPL देखने के चक्कर में ज़्यादा तर लोग जो है Jio का SIM पर्चेस करने वाले हैं जिससे Jio Company के जो यूजर है SIM यूजर है उनकी संख्या काफी बढ़ने वाली है जिससे Jio Company को काफी profit होने वाला है और मुझे लगता है साथ इसी वज़े से Jio Cinema एप में फ्री में IPL दिखाया जा रहा है और दूसरा कारण मैं मानता हूँ कि जब आप IPL Jio Cinema एप में देखोगे तो यहाँ पर आपको काफी सारे डेटा की जरूरत पड़ेगी क्यूंकि एक मैच कम से कम 5 गंटा जो है होता है पहले 20 ओवर का मैच होता है और 20 ओवर के मैच में पहले एक टीम खेलती है फिर दूसर पर कम से कम मुझे लग रहा है करीब 4-5 GB डेटा का यूस होने वाला है और जब आप फिरी में IPL देखने की चक्कर में पड़ोगे तो इसके लिए आपको जादा से जादा डेटा जो है लेना पड़ेगा और डेटा आप कैसे ले सकते हो फिरी में तो मिल नहीं रहा है तो के लिए भी आपको एक पैसा जो है चुकाना पड़ेगा और इससे भी जियो कंपनी को जो है काफी प्रॉफिट होने वाला है तो मुझे लग रहा है साथ इसी वज़े से जियो कंपनी की तरब से जो है जियो सिनेमा एप में फ्री में IPL जो है दिखा जा रहा है वससे आप मुबायल में IPL देखोगे तो वहां पर आपको हर एक ओवर के बाद एड देखने को मिलेगा तो यह जो एड आएगा इससे भी काफी प्रॉफिट कंपनी को जो है होने वाला है ठीक है इससे भी कंपनी काफी सारे पैसे जो है कमाने वाली है यानि कि आपको फिरी का समान द तो आप इस बारे में क्या सोचते हो कमेंट करके बता सकते हो